एक बार पास-light switch ऑपरेट करके छोड़ दोगे तो आपकी जो हीलाइट है यह शे बार ब्लिंक होती रहेगी तरनेल मोड में आप हेलाइट के पास स्वीच दो सेकेंद तक दबा के रखेंगे और छोड़ दोगे तो आपकी जो हेलाइट है दो मिनिट के लिए या फिर 120 सेकेंड के लिए चालू रहेगी जब तक आपका टरनेल करता हुआ हमारी यूट्यूब चनल मास्टरमाइटिक में है थो ययूट्यूब रिले वायरिंग आपने बहुत सारे कमपनी के देखे होगे लेकिन ये जो मेरे हत में त्यक्ति कंपनी का हिलेट री टो ये समार्ड है रेले के आपको चार एक्ट्रा स्मार्ट पीचर मिल जाए एक नहीं मेरे हाथ में है्ट रिले का कीट है ये डिला की वाइरी और एक रिले में जाता है और रिले में यह दो एक्स्ट्रा वायर साते हैं तो वाइरिंग हम देखने वाले तो यह वायर और यह रिले के कारण में smart वी बी मिल जो वायरिंग केट है इसमें काफ़ी अच्छे गेच की वायर इसके बाद प्रोटेक्शन के दो प्यूज दिये हुए लोग भीम के लिए और यह जो ड्रिले यह स्मार्ट रिले दिया हुआ है तो वाइरिंग तो रीगुलर ही है जो हम एचपॉर का वाइरिंग अब तक आते थे बहुत सारे कंपनी के तो यह सिर्फ रिले में चेंजेसे यह जो रिले उसमें स्मार्ट तो इसका जो रिले है यह सिप रिले भी मिलता है आपके पास अगर पुराना कीट है तो आप सिप रिले भी यूज कर सकते हो और उसके साथ भी आपको सारे स्मार्ट पीचर मिल जाएंगे तो इसमें कुछ रिले वगरा लगा नहीं था इसलिए हमने पूरा किट इसके लिए पर्चस किया है और यह हम से प्रेट का जो बलप है एजपुर का तो यह जो किट मैं दिखा रहा हूं जिन जिन कार्स में एजपुर बब्स लगा हुआ है उन सब कास में बढ़ जाएगा एकदम हाराम से तो आपके लड़ असेंबली के नीचे इस तरह का ओरिणल कंपनी का ओल्डर रहेगा यह आपको निकालना है दोनों साइटी के साइड में जो होल्डर है या पिर जिस साइड में बैटरी उससाइड में यह हमारा जो एक्स्ट्रा वायरिंग है उसका मेल कपलर में लेका मतलब जैसा बल्प होता है उस तरह उसमें पीन लगी होती है तो ओरीजिनल वायरिंग में यह आपको फ्रेस करके लगा देना है और एक आपका वायरिंग का एक्स्ट्रा ओल्डर आएगा दोनों तरह पाएगा तो आपको वह एलाइट के बल्प में लगा देना है थूड़ा कॉ तो यह भी इजिली वेट जाएगा यह जो हमने लगा उसमें एक ब्लैक कलर की ग्राउंडिंग या पिर आतिंग अपिर निगेट वायर आएगी तो वह आपको जिदर आपको अच्छा लागे उदर आपको नट में या पिर बोल्ट में बाड़ी के साथ वह एटेज करने है तो मुझे यहां पर सफिशंट लग रहा है तो मैंने यह यहां पर एटेज कर दी तो उस साइड में सेम जो कंपनी का ओल्डर रहेगा वह आपको निकलना है और उसको ऐसे ही रखना है क्योंकि उसका कुछ यूज नहीं है अभी तो और जो वायरिंग का माना होल्डर होता ह है वह हुआ साइड को भी बल्प में लगा देना है ठीक है व्याइक वाउई इदर बीपर देना है तो या जो कम्पानी और कर दोंगा यह देखो जब ये भी वायर रहेगी ये निगेटीव रहेगी तो टीके ये जो बोल टेमें टाइट कर दूगा इसके बाद आपको एक वाइट वायर मिलें गया इट कलर के तो जो वाइट कलर के वायर है आपको बैटरी की पोजिटिव जो एरे प्लस लिखा है तो यह आपको बैटरी में देनी तो यह भी मैं यह निकाल के इदा लगा देता हूँ तो अभी सब फिटिंग हो गया सब वायरिंग भी हो गया ठीक है तो अपसे बच गई यह वायर यह देखो यह लाल कलर की वायर है और इदर लिखा है पॉजिटिव आईजीन मतलब प स्मार्ट पीचर यह वर्क नहीं करेगा तो आपको इसी वायर दूननी है जिदर चावियों करने के बाद ही बारा होल्ट करन्ट यह फिर होल्टेज आ जाए ठीक है तो यह इसी वायर आपको मिलेगी आरुति की गाड़ी है तो वायपर मोटर में मिलेगी और इस तरह के अल स्विच को या पिर आपका मीजिक प्लेयर लगा होता है उसमें वैसी वायर आपको मिल जाते है तो अभी हम इस गाड़ी के वायपर मोटर में वायर दून्टे उस रेट कलर के वायर को एक एलो कलर के वायर हमने लगा के एक्स्टेंड करके यहां तक लेके आए देखो क्यो टेरा पंचार लोड आ रहा है अब होई चावी और एंव इस आप करके देखते हैं अभी चावी आप कर के देखो कि आपके बाद बैटरी का रा राहा है तो यह हमारी वायरा में मिल गई इजमीशन किये ठीक है अपके पास मल्टिमीटर नहीं है तो 12 माई बर्प लगा के भी आप चेक कर सकते हों तो इस वायर को हम यह जो एक्टेंग करके वायर हम लेका है यह जॉइन कर लेंगे सब्सक्राइब करें मास्टर मैंटिक चैनल को और बेल आइकन को दबाई है हमारे आटो मोबल से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब देखो सारा फिटिंग एकडम प्रॉपरली हो गया और इसमीं कुछ जादा दिककत वाली बात नहीं है ठीक सब अघ्समें चाहिए कर से इस में फिटिस कार में अपने पहले से tangible डिया है जो रिले वह लगए दिन्गे तो भी आपका का मउ जाएगा और कपधी अच्छी होले टीकी और और so 130 का बल्प भी इसमें चला सकते हो आप लेकिन कार्श में इतना मचला है, 90 आंट रेट का ही बल्प लगा है हमने भी 90 आंट रेट का बलप इसमें लगा दिया है क्या है, सो एक्सोटीस का बलप है यह जो प्लैस्टिक के लड़ होते हैं उसमें थोड़ा सांपूल होता है इसलिए नाइटी हंट्रेट का बलप सब्पीशेंट है ओरिजनल होता है वह फिप्टी पाइश्टी आपको इसमें एक बेनिफिट मिल जाएगा अभी इसके जो फीचर है य सामने गाड़ी होते हैं तो सामने ओले को सिगनल देने के लिए हम पासलाइट का यूज़ करते हैं अगर हमें दो तीन बार पासलाइट देनी होती है तो उतनी टायम तक हमें यह स्विच दबा के चोड़ देना पड़ता था लेकिन अब उसकी ज़रुरत नहीं इसमें जो पासिंग फिचर है या फिर वन टैम पासिंग फिचर है एक सेकन से पासलाइट स्विच ऑन दबा के रखो उसके बाद छोड़ दो इससे क्या होगा छे बार आपके जो है वह बन चालोगी और सामने आवलों को एकदब बेटरली सिगनल मिल पाएगा अनिल आ जाता है और हम पासलाइट का स्विच दबा के रखना है उसके बाद छोड़ देना है इससे क्या होगा जो आपकी हेल लाइट है यह दो मिनिट टक आउन रहेगी और दो मिनिट के बाद आटोमेटिकली आप हो जाएगे इसमें आपका टनले भी क्रॉस होगा हेल लाइट भी और लेकिन अब कुछ प्रॉब्लेम नहीं है अगर आप अलएट भूल के चालू रग गए और निकल गए गाड़ी से चावी निकाल के तो आटोमेटिकली जो है यह है यह सेकेंड बात बन हो जाएगी कि यह देखा भी बन होगे लाइट क्या होता है रात में हम जब गाड़ी बन करके आते हैं तब हमें आने में दिक्कत होते हैं क्योंकि अंदेर होता है इसमें आपको चलने में हेल्प उप की जब आप हैल्लाइट बन करके चावी निकाल के गाड़ी से बाहर निकलो निकलो तो इस तरह जो हमारा है स्मार्ट हेडल राइड रिले डिलाइड कंपनी का यह वर्क करता है और कापी अच्छी कॉलिटी और फीचर भी हमें बहुत अच्छे इसमें मिल जाते हैं आपको अगर यह पूरा वायरिंग की या फिर सिर्फ रिले पर्चेस करना है तो अगर आपको अच्छे लगा तो फ्लीज यह विडियो लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपके लिए बनाता रहता हूं